Welcome dear students to SP Smart Hybrid System. बेटा इस लेक्चर में हम पढ़ने जा रहे हैं chemical properties of phenols. You know phenol होता है बेटा बेंजीन पे अगर हम कौन सा ग्रुप लगाएंगे, OH ग्रुप लगाएंगे। <clears throat> बेटा इसको हम बोलते हैं phenol. You know all this because we have already done preparations of phenol. तो बच्चे जिस तरीके से अल्कोहल में हम देखते थे दो तरीके की केमिकल प्रॉपर्टीज़, एक होती थी due to cleavage of OH और दूसरी होती थी cleavage of CO bond. Alcohol में तो OH क्लीवेज अच्छे से होती थी और phenol में भी OH क्लीवेज होती है, मगर phenol में जो CO cleavage होती है ये ईजिली पॉसिबल नहीं है, not easily possible. उसका बड़ा रीज़न क्या है बेटा, जो यहाँ पे कार्बन और ऑक्सीजन के दरमियान जो बॉन्ड है, it have some double bond character. In phenol carbon oxygen bond जो होता है have some double bond character, इसलिए ये इजीली हम ब्रोक नहीं कर सकते हैं बच्चे। ये क्यों होता है बेटा, क्योंकि वहाँ पे फिनोमेनन ऑफ रेजोनेंस होता है। जैसे कि OH है, O पे दो इलेक्ट्रॉन पेयर्स है, that comes in resonance easily and it forms resonating structure like this, और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज और भी ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं। तो ये मैंने एक शो किया, यहाँ पे कार्बन और ऑक्सीजन के दरमियान कौन सा बॉन्ड बनता है, डबल बॉन्ड, यानी कि कभी सिंगल कभी डबल, यानी कि इसका डबल बॉन्ड कैरेक्टर होता है, इसलिए ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, या हम बोलेंगे कि ये जल्दी टूट नहीं जाता बेटा। पहली प्रॉपर्टी अगर यहाँ पर देखेंगे जो phenol शो करता है एक्टिव मेटल्स के साथ, you know active metals, जैसे हमारे पास है सोडियम, Potassium, calcium, magnesium, lithium etcetera. तो ईज़िली ये सोडियम अगर मैंने यहाँ पे लेता हूँ बेटा, ये ईज़िली सोडियम के साथ रिएक्ट करके क्या बनाता है बेटा? फिनॉक्साइड, सोडियम फिनॉक्साइड फॉर्मेशन होती है बेटा। इसको हम बोलते हैं सोडियम फिनॉक्साइड और देता है H2। ये कब बेटा? जब phenol रिएक्ट करता है किसके साथ? सोडियम के साथ। नेक्स्ट बेटा यहाँ पे पोटेशियम का भी है तो पोटेशियम फिनॉक्साइड बनाता है। ये रहा पोटेशियम फिनॉक्साइड और पहला क्या है? Sodium phenoxide. Now अगर यहाँ पे हम देखेंगे सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी इनकी, वो है कि ये ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट करता है। क्यों ऐसा करता है ब्लू लिटमस को रेड में? क्योंकि phenol जो होता है ये शो करता है ब्रोनस्टेड, एज एक्ट करता है ब्रोनस्टेड एसिड, और यहाँ पे बनता है बेटा फिनॉक्साइड आयन और देता है H three O positive. Means यहाँ पे अगर हम देखेंगे जो phenol का एसिडिक स्ट्रेंथ होगा वो ग्रेटर देन वाटर होगा, और वाटर की एसिडिक स्ट्रेंथ किन से ज़्यादा होती है? अल्कोहल से। इसलिए मैंने यहाँ पे आपको ऑर्डर दिखाया, phenol फिर वाटर फिर अल्कोहल। Very important reaction. तीसरी रिएक्शन जो यहाँ पे phenol शो करते हैं, जैसे कि अगर मैं किसी बेस के साथ इनको रिएक्ट करूँगा, जैसे मैं बेस लूँगा बेटा कौन सी, NaOH, तो जब मैं सोडियम हाइड्रोक्साइड लेता हूँ तो ऑब्वियसली यहाँ पे भी सोडियम फिनॉक्साइड बनता है और क्या देता है, वाटर देता है, सोडियम फिनॉक्साइड फॉर्मेशन। ये जैसे लगता है ना बेटा कि ये जो NaOH है ये बेस है और ये जो phenol, ये phenol है ये क्या बना बेटा, एसिड बना। तो जैसे एसिड बेस रिएक्शन होती है और सॉल्ट फॉर्मेशन होता है with evolution of water, that is the case. Now अगर मैं phenol के डिफरेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स ड्रा करूँगा तो phenol के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स आसान है, कोई मुश्किल नहीं है बेटा।
This is first one. Second one, यहाँ पे इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होगा, this one. तो ये phenol, तो यहाँ पे कौन सी चार्ज, पॉजिटिव, और यहाँ पे नेगेटिव। ये पहला रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन गया। फिर उसके बाद नेक्स्ट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर क्या होगा, ये यहाँ पे चला जाएगा और ये यहाँ पे, पे चला जाएगा। ओके, तो ये double bond O H positive, यहाँ पे डबल बॉन्ड आएगा बेटा और यहाँ पे नेगेटिव आएगा। ओके, नेक्स्ट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इसका ये होगा, ये यहाँ पे, ये यहाँ पे चला जाएगा और next resonating structure will be this, और यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे, और लास्ट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ये बनेगा। ये डबल बॉन्ड है बेटा, ये पॉजिटिव चार्ज, और लास्ट यहाँ पे फिर से phenol फॉर्मेशन होगी। तो जितने ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स उतना क्या होता है, स्टेबिलिटी ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे पांच रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स है इसके, तो सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन सा है, फर्स्ट एंड फिफ्थ, क्योंकि ये दोनों इक्वलेंट है। फिर है बेटा टू एंड फोर, क्योंकि उनमें चार्ज सेपरेशन है मगर नज़दीक नज़दीक ये पॉजिटिव और नेगेटिव है। जो थर्ड में पॉजिटिव और नेगेटिव होते हैं ये बिल्कुल बहुत ही दूर है, तो सबसे ज़्यादा इन अनस्टेबल यही है बेटा। तो मैंने आपको यहाँ पे ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी भी बता दिया बेटा। ये नेक्स्ट यहाँ पे मैंने आपको बोला था अगर phenol वाटर के साथ रिएक्ट करेगा ये बनाता है फिनॉक्साइड आयन, phenol को जब हम क्या करते हैं बच्चे, वाटर के साथ ऐड करते हैं, तो ये देता है बेटा फिनॉक्साइड आयन और देता है बेटा एच थ्री ओ पॉजिटिव। तो इसका मतलब है ये एज है ब्रोनस्टेड एसिड बन गया, ब्रोनस्टेड एसिड। तो ये क्या है बेटा, ब्रोनस्टेड बेस। वाई सो? क्योंकि फिनॉल जो प्रोटॉन को डोनेट करता है वो कौन एक्सेप्ट कर रहा है, वाटर एक्सेप्ट कर रहा है, इसलिए यहाँ पे फिनॉक्साइड आयन बनी और एच थ्री ओ पॉजिटिव बना। तो अगर हम यहाँ पे देखेंगे ये फिनॉक्साइड आयन स्टेबल है कि नहीं, अगर स्टेबल ये फिनॉक्साइड आयन होगी तो मीन्स एरोमेटिक कंपाउंड भी क्या है यहाँ पे, जो आपके पास फिनॉक्साइड है, सॉरी फिनॉक्साइड आयन जो है वो भी स्टेबलाइज्ड है। तो फिनॉक्साइड आयन को जब हम देखते हैं बेटा, इसमें कैसे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनेंगे, बोलो। तो यहाँ पे जब ये फिनॉक्साइड आयन बनता है, फिनॉक्साइड आयन रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड होता है, तो this is resonance stabilized, this is resonance stabilized, just like phenol जिस तरीके से रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड था बेटा, इसी तरीके से यहाँ पे भी फिनॉक्साइड आयन रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है। जैसे ये एक है बेटा, ये दूसरा स्ट्रक्चर है, ये तीसरा है और ये फोर्थ वन है। तो इसमें अगर हम कंपेयर करेंगे फिनॉल के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स के साथ, टू थ्री एंड फोर को स्पेशली करेंगे यहाँ पे कंपेयर किसके साथ, जो आपका फिनॉल का रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं। तो जब आप कंपेयर करोगे टू के साथ, थ्री के साथ या फोर के साथ, जो फिनॉक्साइड होगा बेटा that will be more stabilized as compare to phenol, क्योंकि फिनॉक्साइड में ओनली नेगेटिव चार्ज है और वो डीलोकलाइज हो रहा है, वाइल एज जो फिनॉल है उसमें पॉजिटिव चार्ज भी और नेगेटिव चार्ज भी है, यानी वहाँ पे चार्ज सेपरेशन है, यहाँ पे कोई चार्ज सेपरेशन नहीं है, नेगेटिव चार्ज ओनली है बेटा यहाँ पे, और वही डीलोकलाइज हो रहा है। इसका मतलब है कि phenols are less stable than phenoxide ions, तो इसलिए हमेशा फिनॉल क्या चाहता है, फिनॉल चाहता है ये एच पॉजिटिव दे के खुद किस में चला जाए, फिनॉक्साइड आयन में चला जाए, फिनॉक्साइड आयन में चला जाता है बेटा। तो phenoxide ion is more stable as compare to phenol, इसीलिए फिनॉल हमेशा चाहता है एच पॉजिटिव देना, तो इसका एसिडिक स्ट्रेंथ क्या होती है बेटा, ज़्यादा होती है। मगर अगर मैं यहाँ पे अल्कोहल्स को कंपेयर करूँ इनके साथ, तो अगर मैं यहाँ पे अल्कोहल लूँगा, जो अल्कोहल होता है बेटा वो अल्कोक्साइड आयन देता है, ये अल्कोक्साइड आयन हुआ। जैसे हम आर ओ एच की बात करेंगे, ये देगा आर ओ नेगेटिव प्लस क्या देगा, एच पॉजिटिव। अगर ये आर ओ नेगेटिव ज़्यादा स्टेबलाइज्ड होगी, मीन्स अल्कोहल हमेशा चाहेगा किस में चला जाए, अल्कोक्साइड आयन्स में, और इसी के साथ क्या देगा, एच पॉजिटिव देगा। ये याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मगर जो ये आर ओ नेगेटिव है, इस आर का क्या होता है यहाँ पे, जो ये आर ओ नेगेटिव है, तो इस आर ओ नेगेटिव में जो अल्कोक्साइड आयन जो होती है बेटा, जो ये अल्कोहल्स देते हैं, ये इतनी ज़्यादा स्टेबल नहीं होती है। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि ये जो आर ग्रुप है ये कौन सा इफेक्ट देता है, प्लस आई इफेक्ट, और ये इसकी स्टेबिलिटी कम करता है। That is the reason. Now अगर फिनॉल पे कभी भी कोई ग्रुप प्रेजेंट होगा, जैसे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हो सकता है या इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप हो सकता है, किस पोजीशन पे, आर्थो और पैरा पोजीशन पे। जैसे मैंने यहाँ पे आपको समझाया, electron withdrawing group is Substituted at ortho or para position, it will increase acidic strength of phenol. ये एसिडिक स्ट्रेंथ ऑफ phenol को क्या करेगा? इंक्रीज करेगा। But at meta position group, meta position groups or substituents will show only plus I or minus I effect, but not plus M and minus M effect. ये दो चीजें। If at ortho and para position EDG are present in phenol, they will decrease acidic strength. If at ortho and para position electron donating group are present, तो इंक्रीज करेगा एसिडिक स्ट्रेंथ। तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है बेटा एसिडिक स्ट्रेंथ का, जैसे phenol है, नाइट्रोफिनॉल है, और आपके पास है मिथॉक्सीफिनॉल, पैरामिथॉक्सीफिनॉल। तो what will be the acidic strength? तो सबसे ज़्यादा नाइट्रो का होगा और सबसे कम होगा थर्ड वाले का, क्योंकि ये जो ग्रुप वहाँ पे अटैच्ड है ये कौन सा है? प्लस एम और माइनस आई वाला। प्लस I am और एनहेंस करेगा और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बेंजीन रिंग पे इंक्रीज करेगा, तो उस कारण क्या होगा कि ओ एच बॉन्ड जो होगा वो जल्दी नहीं टूट जाएगा, तो ये कम एसिडिक होता है बेटा। दूसरा यहाँ पे है आपके पास क्वेश्चन, अगर नाइट्रोफिनॉल हो, पैरा ऑर्थो एंड मेटानाइट्रोफिनॉल हो, तो उनमें सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन होना चाहिए था नॉर्मली? That is orthonitrophenol, फिर इसके बाद पैरानाइट्रोफिनॉल और फिर मेटानाइट्रोफिनॉल या phenol, कौन होगा बेटा ये? That is the point here. यहाँ पे एक्चुअल में ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल सबसे ज़्यादा एसिडिक होना चाहिए था, मगर जो ये ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल है इसमें एक प्रकार की बॉन्डिंग होती है कार्बन एंड सॉरी यहाँ पे हाइड्रोजन और NO2 जो ऑर्थो पोजिशन पे है उसके साथ यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है।
हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण। तो ये नाइट्रोफिनॉल जो होता है कि ये जल्दी इस हाइड्रोजन को नहीं छोड़ता है, इसलिए इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ थोड़ा कम होती है बेटा। तो अब कौन बचा बेटा? तो सबसे पैरा वाला, फिर इसके बाद आर्थो वाला, फिर इसके बाद मेटा, और सबसे कम किसका होगा बेटा? जो फिनॉल है बेटा। तो वही ऑर्डर मैंने यहाँ पे आपको समझाया बेटा, four one two three, that is important. और इसमें कौन सी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है जिसको हम बोलते हैं इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अब और एक आ रहा है यहाँ पे, अगर मैं सी एन ओ एच वाला लूँ, दूसरा बेटा अगर सी एन आएगा तो, वन सेकेंड, तो अगर यहाँ पे ओ एच आ गया, ओ एच, तो सी एन हो गया बेटा, और यहाँ पे मेटा पोजीशन पे, तीसरा है किस पोजीशन पे, तो मेटानाइट्रोफिनॉल और, और लास्ट में यहाँ पे कौन सा है, phenol. तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे सबसे ज़्यादा कौन होगा, here first will be सबसे ज़्यादा, फिर इसके बाद होगा बेटा यहाँ पे, यहाँ पे नेक्स्ट होगा that is third one, फिर उसके बाद यहाँ पे टू एंड वन लास्ट में होगा। ना और भी एग्जाम्पल्स हैं मेरे पास, मगर मैं ये एग्जाम्पल आपको सबसे ज़्यादा सिखाऊंगा बेटा। अगर यहाँ पे phenol हो और उस पर मिथाइल ग्रुप हो ऑर्थो पोजीशन पे और पैरा पोजीशन पे नाइट्रोफिनॉल हो, और दूसरा phenol हो उसके मेटा पोजीशन पे दो सी एच थ्री ग्रुप्स है और पैरा पोजीशन पे एन ओ टू ग्रुप है, तो इनमें बोलना है कि ज़्यादा एसिडिक कौन होगा, तो ऑब्वियसली जो फर्स्ट वन है more acidic than second one होगा, क्योंकि सेकंड वन में क्या हो जाता है बेटा, ये जो NO2 होता है ये आउट ऑफ प्लेन चला जाता है। तो यहाँ पे ऑर्डर ये होगा बेटा, that is very important. Now we will see some reactions of phenols, जैसे कि FeCl3 के साथ जब हम इसके रिएक्ट करते हैं इसके साथ, तो यहाँ पे फेरिक फिनॉक्साइड कॉम्प्लेक्स बनता है, जैसे मैंने ये बनाया बेटा। Next is formation of esters. तो फिनॉल से हम एस्टर भी बना सकते हैं अगर हम एसाइल क्लोराइड के साथ या एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ ट्रीट करेंगे किनको, फिनॉल्स को बेटा। तो एक में प्रोडक्ट बनता है फिनाइल एसिटेट, और इसमें भी फिनाइल एसिटेट ही बनता है, मगर इसमें क्या बनता है, तो फिनाइल एसिटेट बना और यहाँ पे भी फिनाइल एसिटेट भी बना दोनों रिएक्शन में। मगर एक रिएक्शन को हम बोलते हैं एसाइलेशन और दूसरे को बोलते हैं एस्टाइलेशन। ये दो डिफरेंट प्रोसेस है, मगर दोनों में क्या बनता है product, that is ester formation होती है। अगर हम इस फिनाइल एसिटेट को, ये इंटरेस्टिंग है, फिनाइल एसिटेट, अगर हम कौन सा लेंगे, फिनाइल एसिटेट लेंगे, तो फिनाइल एसिटेट अगर यहाँ पे कौन सा लेंगे बच्चे हम, फिनाइल एसिटेट, ये बच्चे आ, अगर हम कौन सा लेंगे, फिनाइल एसिटेट, फिनाइल एसिटेट ये होता है, कौन सा, फिनाइल एसिटेट। अगर हम इसमें A L C L three anhydrous डालेंगे और सी एस टू मीडियम में, ये उठ के कहाँ पे जाता है, इधर ऑर्थो पोजीशन पे या पैरा पोजीशन पे चला जाता है, और जैसे एक टाइप का रीअरेंजमेंट हो जाता है।
और दूसरा प्रोडक्ट क्या बनेगा, किस पोजीशन पे, पैरा पोजीशन पे, यहाँ पे N sorry C double bond O C H three, ये आर्थो सबस्टिट्यूटेड है और ये पैरा सबस्टिट्यूटेड है, इसीलिए हम क्या बोलते हैं आर्थो वाले को, आर्थो हाइड्रोक्सी एसिटोफिनोन, और जो पैरा वाला होगा पैरा हाइड्रोक्सी एसिटोफिनोन हम उसको बोलते हैं बच्चे। यहाँ पे अगर हम देखेंगे ये रीअरेंजमेंट विद इन the molecule होता है। ओके बेटा, तो ये आपके पास आज का लेक्चर है, मगर इस रीअरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं बेटा, विद इन द मॉलिक्यूल जो होता है, और इसको हम बोलते हैं फ्राइज रीअरेंजमेंट, इसको हम बोलते हैं बेटा, we call it as Fries rearrangement.